Hello would be mommies, welcome to Woman Duniya. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं pregnancy के पाँचवें सप्ताह के बारे में, जिसमें हम जानेंगे इस सप्ताह में आपके शरीर में क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं और आपको इस हफ्ते में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। इसके साथ ही इस वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि इस टाइम पर हस्बैंड्स अपनी वाइफ की केयर कैसे कर सकते हैं। आप एज अ हस्बैंड अपनी वाइफ और अपने वुड बी बेबी के लिए क्या कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, क्योंकि यहाँ आपको pregnancy और पेरेंटिंग से रिलेटेड वीडियोस मिलते हैं। अगर आपने अभी तक अपनी डॉक्टर के साथ पहली अपॉइंटमेंट नहीं ली है तो इस हफ्ते में आपको डॉक्टर से ज़रूर से मिलना है। अभी इस हफ्ते में आपको कुछ ज़रूरी टेस्ट करवाने हैं। साथ ही इस हफ्ते तक आपकी पहली सोनोग्राफी हो जानी चाहिए, जिसमें डॉक्टर आपकी बेबी की हार्ट बीट शुरू हुई है या नहीं ये देखेंगे। इसके अलावा आपकी बेबी की पोजीशन कहाँ है ये भी आपकी पहली सोनोग्राफी से ही पता चलेगा। साथ ही आप सिंगल या ट्विंस या मल्टीपल बेबीज़ कैरी कर रही हैं, इसका पता भी हमें पहली सोनोग्राफी से ही चलता है। इसलिए ये पहली सोनोग्राफी बहुत ज़रूरी है और इसे आपको बिल्कुल मिस नहीं करना है। इस हफ्ते में आपको blood test, thyroid test, urine test भी करवाने हैं। ये सारे टेस्ट से पता चलेगा कि आपकी बॉडी में बेबी के डेवलपमेंट के लिए सारे ज़रूरी विटामिन्स और मिनरल्स हैं या नहीं। आपके शरीर में जिस भी चीज़ की कमी होगी उसे दूर करने के लिए डॉक्टर्स आपको सप्लीमेंट देंगे और साथ में बेबी के ग्रोथ के लिए फॉलिक एसिड भी शुरू करेंगे। अगर ये आपकी दूसरी pregnancy है और पहली pregnancy में आपको ब्लीडिंग, मिसकैरेज, सी सेक्शन या कोई और मिसहैप की हिस्ट्री हो तो ये भी आपको फर्स्ट अपॉइंटमेंट में ही अपने डॉक्टर को ज़रूर से बताना है और अपनी लास्ट pregnancy की रिपोर्ट्स भी अपने साथ लेकर जाना है। तो आइए अब हम जानते हैं कि इस सप्ताह में आपके शरीर में क्या-क्या बदलाव होने वाले हैं। सबसे पहले अभी इस हफ्ते में आपको फ्रीक्वेंट यूरिनेशन की समस्या होनी शुरू हो जाएगी, जो शरीर में हो रहे हार्मोनल चेंजेस के कारण है। बार-बार यूरिन के लिए जाने के कारण आपको अपना लिक्विड इंटेक बिल्कुल कम नहीं करना है, आपको पानी पीते रहना है। आप चाहें तो दिन के टाइम पे ज़्यादा पानी पिए, शाम के टाइम में या रात में सोने से पहले लिक्विड इंटेक थोड़ा कम कर सकते हैं, ताकि आपको रात में बार-बार उठकर वॉशरूम ना जाना पड़े और आपकी नींद ना खराब हो। दूसरी ज़रूरी बात है, हो सकता है अभी आपको उल्टी, जी मचलना, थकान रहना, कुछ भी खाने या पीने से उल्टी जैसा लगना हो सकता है। अगर आपको एक दिन में सात से आठ बार उल्टी लगे और आप कुछ भी ना खा पाएँ तो आपको अपने डॉक्टर से मिलकर उल्टी के लिए दवाई लेनी है। पर बिना डॉक्टर के सलाह के आपको अब कोई भी दवाई अपने मन से नहीं खानी है, खास करके पेन किलर। तीसरी ज़रूरी बात है, इस हफ्ते में बिना कोई काम किए भी आपको थकावट लग सकती है। पूरा दिन हो सकता है आपको कुछ भी करने का मन ना करे। ऐसे में आपको परेशान नहीं होना है, ये भी pregnancy हार्मोन्स के कारण ही है। ऐसे में आपको अपनी बॉडी की सुननी है और जितना आपकी बॉडी डिमांड करती है आपको उतना रेस्ट करना है। इस हफ्ते से हो सकता है आपके मुंह का टेस्ट भी बदल जाए। जो खाना आपको पहले पसंद था हो सकता है अब आपको वो बिल्कुल पसंद ना आए, और जो खाना आपको पहले पसंद नहीं था हो सकता है अब आपको वो सब खाने का मन करे। इसके अलावा अभी आपको मेजर मूड स्विंग्स भी हो सकते हैं या हर चीज़ से इरिटेशन हो सकता है या फिर सडनली किसी बात पर आपको रोना भी आ सकता है। तो आइए अब हम बात करते हैं इस हफ्ते में आपको क्या केयर करनी चाहिए। सबसे पहले अभी तक अगर आपने कोई भी एक्सरसाइज शुरू नहीं किए हैं तो वो अब आपको शुरू करने हैं, पर आपको हैवी एक्सरसाइज नहीं करना है। आप चाहें तो वॉकिंग, योगा या मेडिटेशन कर सकती हैं। दूसरा है, अभी आपको अपना खान पान सही रखने की ज़रूरत है। एक साथ भरपेट खाना खाने की जगह आपको थोड़ी-थोड़ी मात्रा में पूरे दिन सात आठ बार खाने की ज़रूरत है। इसके साथ ही हेल्दी और बैलेंस डाइट लें, जंक फूड या स्ट्रीट फूड को खाना अवॉइड करें। तीसरा है, अभी आपको थकान और कमज़ोरी हो सकती है, इसलिए अभी आपको अपना ज़्यादा ख्याल रखना है। आपको रात के अलावा दिन में भी 30 मिनट से एक घंटे का रेस्ट ज़रूर लेना है। चौथा है, आपको अपने डॉक्टर के द्वारा दिए गए मेडिसिन्स को समय से लेना चाहिए, इसे बिल्कुल स्किप ना करें। पांचवा पॉइंट है, आपको अपना लिक्विड इंटेक अच्छा रखना है ताकि आपके शरीर में पानी की कमी ना हो। आइए अब हम जानते हैं इस हफ्ते में आपको क्या नहीं करना चाहिए। पहला है, आपको टोबैको, शराब, सिगरेट की आदत हो तो इसे आपको हर हाल में छोड़ देना है। इसके अलावा अगर आपको चाय, कॉफ़ी की आदत है तो आप इसे मॉडरेट अमाउंट में सुबह शाम ले सकते हैं। दूसरी ज़रूरी बात है, अगर आप लेट नाइट तक काम करती हैं तो वो भी आपको अब बंद कर देने हैं। आपको अभी pregnancy के दौरान रात में देर तक नहीं जगना है, समय पर सोना है और कम से कम आठ से नौ घंटे की नींद ज़रूर लेनी है। तीसरी ज़रूरी बात है, अभी आपको भारी सामान उठाने से भी परहेज़ करना है। pregnancy में भारी सामान उठाने से ब्लीडिंग या मिसकैरेज का खतरा भी हो सकता है। आइए आगे बढ़ते हैं अपने आखिरी पॉइंट की तरफ और बात करते हैं pregnancy के दौरान हस्बैंड्स अपनी वाइफ का ख्याल कैसे रख सकते हैं। अभी एज अ हस्बैंड आपको ये समझने की ज़रूरत है कि आपकी वाइफ के बॉडी में बहुत सारे शारीरिक और मानसिक बदलाव हो रहे हैं, इसलिए वो अभी थोड़ी गुस्से वाली, चिड़चिड़ी सी हो गई है, उन्हें मूड स्विंग्स हो रहे हैं। पर इससे आपको अपना टेम्पर लूज नहीं करना है और बिल्कुल इरिटेट नहीं होना है। ये भी pregnancy का एक फेज़ है जो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। अभी हमारे वुड बी मम्मी को आपकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए अभी आपको उनके साथ बहुत सारा क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है, उन्हें स्पेशल फील कराना है, उन्हें गिफ्ट्स ला कर देने हैं, जो खाने का मन हो उनका उन्हें वो खिलाना है और अपने लाइफ के इस फेज़ को साथ मिलकर एंजॉय करना है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.